देख लो गाइज, ये एकदम सिंपल व्हाट्सअप है जो कि हमने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है। और आप सभी का सवाल है कि सिंपल व्हाट्सअप में हम किसी का भी WhatsApp Status देखें लेकिन उसको पता नहीं चले तो ये काम आप कर सकते हो। कैसे? इसके लिए आपको एक छोटा सा सेटिंग करना होगा और वो सेटिंग कैसे करना है और उस सेटिंग को ऑन और ऑफ करने के बाद क्या-क्या होगा, सब कुछ आपको इसी वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो आपके सारे डाउट्स और सारे सवालों के जवाब भी आपको इसी वीडियो के अंदर मिल जाएगा। तो इतना के लिए आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे देखो स्टेटस के अंदर आ गया, यहाँ पे मैंने कैमरे वाले ऑप्शन पे क्लिक किया और यहाँ से मैंने इस स्टेटस को अपने WhatsApp Status पे लगा दिया। अब देखो यहाँ पे आप सभी अगर अभी इस स्टेटस को देख लोगे तो इस बंदे को पता चल जाएगा। देखो यहाँ पे अभी जीरो है, ठीक है, इस बंदे का स्टेटस अभी तक किसी ने भी नहीं देखा है। लेकिन अब अगर मैं इसका स्टेटस देख लूँगा और जैसे ही ये जो बार ऊपर चल रहा है वो ख़त्म होगा, इस बंदे को अपडेट मिल जाएगा कि इस बंदे ने आपके WhatsApp Status को देख लिया है। देखा, पता चल गया ना कि इस बंदे ने इसके स्टेटस को देख लिया है। अब यहाँ पे मैं चलो इसको स्टेटस को डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, डिलीट कर दिया। फिर से मैं वही स्टेटस लगाता हूँ, ये देखो मैंने लगा दिया। अब क्या है कि आपको यहाँ पे एक सेटिंग करना है। देखो आ गया स्टेटस, ग्रीन कलर में दिख रहा है। इस स्टेटस को देखने से पहले आपको एक सेटिंग करना है। कहाँ करना है? तो यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग पे जाना है, प्राइवेसी पे जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा रीड रिसिप्ट का, तो इसको यहाँ पे आपको बंद कर देना है। अच्छा, ये वाला आपने देखा कि नहीं वीडियो, प्राइवेसी चेकअप वाला आपके में मैसेज आया है? अगर आया है तो नीचे मैंने लिंक दे दिया हूँ, वीडियो को देख लेना। तो यहाँ पे इसे बंद करके बैक कर देना है, फिर से बैक करना है। अब स्टेटस में जाइए और यहाँ पे देख लीजिए फिर से कि अभी भी किसी ने भी इसका स्टेटस नहीं देखा है। अब जैसे ही मैं यहाँ पे अगर प्ले करूँगा तो देखना ये बार ख़त्म हो जाएगा और इस बंदे को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसका स्टेटस देख लिया है। देखा आपने, बार ख़त्म हो गया लेकिन किसी और ने देख लिया है, ये फ़ोन वाले ने इसके स्टेटस को नहीं देखा है। लेकिन हाँ, यहाँ पे मैं एक शॉकिंग अपडेट देता हूँ रीड रिसिप्ट से रिलेटेड, WhatsApp Status से रिलेटेड। ये है कि अगर मान लो किसी ने व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाया है, ये देखो मैं वही फ़ोटो फिर से लगा रहा हूँ, ये मैंने लगा दिया फिर से, और अगर इस फ़ोटो को फिर से किसी ने रीड रिसिप्ट बंद करके देख लिया तो यहाँ पे देखो ये स्टेटस आ चुका है। अब आपको करना क्या है, वही तरीका इस्तेमाल करना है। यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है, प्राइवेसी पे जाना है और रीड रिसिप्ट को अगर ऑन है ये देखो ऑन है, अगर ऑन करके देखोगे तो इसको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे इसको ऑफ करके इस स्टेटस को देखना है। तो ये देखो अगर मैंने यहाँ पे इसको देख लिया तो इस बंदे को पता नहीं चलेगा। ये देखो जीरो का जीरो है और यहाँ पे देखो स्टेटस देख लिया, इसको पता नहीं चला, नहीं चला ना। अब यहाँ पे एक शॉकिंग अपडेट मैं आपको देता हूँ। शॉकिंग अपडेट ये है कि अब आप अपना रीड रिसिप्ट ऑन कर दो। ये मैं गया प्राइवेसी में और रीड रिसिप्ट को ऑन कर दिया। ऑन करके अब आप इसका स्टेटस एक बार नहीं पचास बार देखो दिन भर में, इसको पता नहीं चलेगा कि आपने इसका स्टेटस देखा भी है। देख लो, देख लिया। तो अगर आप चाहते हो कि किसी एक बंदे का WhatsApp Status हम देखें और किसी को भी पता ना चले, तो ये काम भी आप कर सकते हो। अब आप अपना व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाओ, आपको दिखेगा और उसको नहीं दिखेगा। तो सारा का सारा स्टेटस आप एक बार में ही देख लो और किसी को भी नहीं पता चलेगा कि आपने किसी का WhatsApp Status भी देखा है। और हाँ, आप अपना WhatsApp Status लगाओ और रीड रिसिप्ट ऑन करके रखो तो फिर आपको दिखेगा कि किसने किसने आपका WhatsApp Status देखा है। तो देखो दोस्तों, मैं प्लस और माइनस सब कुछ बताता हूँ, पूरी जानकारी देता हूँ। तो ऐसी ही जानकारी को अगर आपको प्राप्त करना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और हम मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and good bye.